नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है chemistry adda में। तो प्रीवियस लेक्चर तक दोस्तों हम लोगों ने सोप्स और detergent के बारे में सारे कंसेप्ट को समझ लिया था, बहुत सारे सवालों का जवाब भी ढूंढा था। जैसे कि हम लोगों ने समझा था कि soap और detergent क्या होते हैं, उनका केमिकल स्ट्रक्चर क्या है, किस तरह से वो दिखते हैं। साथ ही साथ हम लोगों ने देखा कि वो किस तरह से बनाए जाते हैं, उनके बनाए जाने की जो प्रक्रिया होती है वो सेपोनिफिकेशन कहलाती है। फिर हम लोगों ने सेपोनिफिकेशन का मैकेनिज्म सीखा था। फिर हम लोगों ने देखा कि अगर साबुन का जलीय विलयन ले ले तो वह एसिडिक होगा कि बेसिक होगा, कैसे पता लगाएंगे, इस चीज़ का भी हम लोगों ने देखा था कंसेप्ट। साथ साथ हम लोगों ने देखा कि जो सेपोनिफिकेशन प्रोसेस है वो एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस होती है। फिर हम लोगों ने देखा कि किस तरह के मटेरियल ज़रूरत होती हैं सेपोनिफिकेशन प्रोसेस में, अर्थात साबुन को बनाने में किस तरह की चीज़ें ज़रूरत होती हैं। इन सारी चीज़ों को हम लोगों ने देख लिया था। कुछ सवाल हमारे मन में रह गए थे जिसको मैंने कहा था कि नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सीखेंगे। वो सवाल क्या क्या हैं। सबसे पहला हमारा सवाल है कि वो किस तरह से हमारे कपड़ों की सफाई करते हैं, अर्थात उनका क्लीनिंग एक्शन किस तरह से है। फिर हम लोग देखेंगे कि micelle क्या होते हैं और micelle का बन, अ, micelle किस तरह से बनते हैं, क्यों बनते हैं। और फिर हम लोग, अ, लास्टली देखेंगे कि जो soap और detergent हमारा है उसमें से बेटर क्लीनिंग एजेंट कौन सा है, कौन कपड़ों की सफाई अच्छे से, कौन कपड़ों की जो सफाई है वो अच्छे से करेगा और किसको बेटर हम लोग एक क्लीनिंग एजेंट मान सकते हैं। इसके साथ ही साथ दोस्तों हम लोग बहुत सारे अन्य सवालों का भी जवाब ढूंढेंगे, जैसे कि, जैसे कि सबसे पहले हमारा सवाल आएगा कि अगर आपके पास कोई वाटर दिया है, वो हार्ड वाटर है या सॉफ्ट वाटर है, इसकी पहचान कैसे करेंगे। आपको दो ही चीज़ दिया गया है, soap और detergent. Soap और detergent के माध्यम से हम कैसे पता लगाएंगे कि जो पानी दिया गया है वो हार्ड है या सॉफ्ट है। उसके बाद हमारे पास दूसरा सवाल है कि जो, अ, micelle का फॉर्मेशन है वो soap सॉल्यूशन को जब वाटर में डालते हैं तब होता है, तो ऐसा क्यों होता है? क्या वो micelle का फॉर्मेशन दूसरे तरह के सॉल्वेंट में हो सकता है, जैसे ethanol में हो सकता है? सी टू एच फाइव में अगर साबुन को घुलाएंगे तो क्या micelle का फॉर्मेशन हो पाएगा, क्या कपड़े साफ हो पाएंगे? उस चीज़ को भी देखेंगे। साथ ही साथ हम लोग देखेंगे कि जो साबुन है क्या वो वाटर पॉल्यूशन या फिर सॉइल पॉल्यूशन करता है, अगर करता है तो कैसे करता है, और अगर नहीं करता है तो किस तरह से नहीं करता है। उसके बाद फिर हम लोग देखेंगे कि जब हम लोग कपड़ों की सफाई करते हैं तो कुछ एजिटेशन चाहिए होता है, मतलब कपड़ों को पीटना पड़ता है या हाथों से रगड़ना पड़ता है, तब जाके जो डर्ट पार्टिकल हैं, गंदगी है, वो कपड़ों से बाहर निकल पाती है। तो हमें पीटने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? साथ ही साथ हम लोग देखेंगे कि एन ए सी एल को सेपोनिफिकेशन प्रोसेस में, मतलब हम लोग जब साबुन बनाते हैं या साबुन बनाने की प्रक्रिया के दौरान हमें एन ए सी एल की कुछ मात्रा हमें ऐड करनी पड़ती है, तो इस एन ए सी एल को ऐड करने का क्या मकसद रहता है। साथ ही साथ हम लोग देखेंगे कि हमारा जो detergent है वो बेटर क्लीनिंग एजेंट soap से अच्छा क्लीनिंग एजेंट माना जाता है, तो क्यों माना जाता है। तो ये हमारे कुछ अद-, और भी सवाल थे जिसको आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे। तो आइए सबसे पहले शुरुआत करते हैं soap और detergent के स्ट्रक्चर से, क्योंकि उन्हीं के स्ट्रक्चर में सारी चीज़ें छिपी होती हैं और उनके क्लीनिंग एक्शन को उन्हीं के स्ट्रक्चर से हम लोग पता लगा सकते हैं। तो सबसे पहले soap के स्ट्रक्चर को देखते हैं हम लोग।
तो दोस्तों ये हमारा soap का स्ट्रक्चर है, ये हमारा सोडियम ओलिएट है, यहाँ एच के जगह पे एन ए प्लस लगा रहेगा तो ये हमारा सोडियम ओलिएट बन जाएगा। ये ओलिक एसिड ओलिक एसिड से डिराइव हुआ है। Soap बेसिकली हमारे लॉन्ग सोडियम और पोटेशियम सॉल्ट्स होते हैं हायर फैटी एसिड्स के। तो ओलिक एसिड मेरा एक फैटी एसिड है, उसमें एन ए वाई से रिएक्शन होने के बाद ये हमारा सोडियम ओलिएट बना है। उसी प्रकार से हमारे पास और भी कई तरह के हमारे सोप्स हैं, जैसे कि ये हमारा सोडियम स्टेरेट, ये भी एक soap का ही एक कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल है। उसी तरह से हमारा ये सोडियम पाल्मिटेट है, तो ये भी हमारा soap का ही कंस्टिट्यूएंट है। ये सारे हमारे soap के मेन कंस्टिट्यूएंट होते हैं। जब आप soap कहीं से ख़रीदते हैं तो उनमें जो बेसिक इंग्रेडिएंट्स होते हैं उनमें इनका नाम आपको जिक्र मिल जाएगा। सोडियम स्टेरेट वगैरह आपको देखने को वहाँ पे मिल जाएगा। अब हम इसी स्ट्रक्चर को अच्छे से समझेंगे तभी जाकर के आप soap के क्लीनिंग एक्शन को समझ पाएंगे। तो इस स्ट्रक्चर को देखने से क्या पता चल रहा है कि दो पार्ट हो रहे हैं, एक पार्ट carbon वाला हिस्सा दिख रहा है और दूसरा पार्ट हमें ये सी ओ ओ माइनस और एन ए प्लस वाला पार्ट दिख रहा है। ये पार्ट आयनिक पार्ट कहलाता है, आयनिक पार्ट। ये वाला पार्ट जो होता है, चूँकि इसमें सिर्फ carbon हाइड्रोजन है तो ये हमारा हाइड्रोकार्बन पार्ट कहलाता है, हाइड्रोकार्बन पार्ट। तो एक साबुन के जो स्ट्रक्चर है उसमें दो हिस्से हो गए, एक हिस्से को हम लोग हेड भी कह सकते हैं या फिर आयनिक पार्ट कह सकते हैं, आयनिक पार्ट। दूसरे हिस्से को टेल कहा जाता है या पुछल्ला कहा जाता है या फिर इसे हाइड्रोकार्बन का पार्ट कहा जा सकता है। उसी तरह से और भी कई तरह के इसके हम लोग बंटवारे कर सकते हैं। क्या है, ये जो हमारा टेल है, साबुन का जो टेल है जिसे हम लोग हाइड्रोकार्बन पार्ट कर रहे हैं, आप देख सकते हैं कि सब में आप सिंपली carbon carbon का एक चेन देख रहे हैं जिसमें सभी के सभी बॉन्ड जो हैं वो कोवलेंट बॉन्ड से जुड़े हैं। तो यहाँ पे कोवलेंट बॉन्डिंग दिख रही है और चूँकि यहाँ पे आपको आयनिक बॉन्ड दिख रही होगी, यहाँ पे आपको इसलिए हेड वाला पार्ट में आपको आयनिक बॉन्डिंग आयनिक बॉन्डिंग आपको देखने को मिल रही होगी। चूँकि ये आयनिक है और हम सभी जानते हैं कि वाटर भी हमारा क्या है, वो पोलर नेचर का होता है। पोलर मतलब इसमें पोलैरिटी होती है क्योंकि ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस होता है, इस वजह से ऑक्सीजन पर डेल्टा नेगेटिव और हाइड्रोजन पर डेल्टा पॉजिटिव आ जाता है। इसलिए ये हमारा जो वाटर है वो एक पोलर कंपाउंड है। तो हम लोगों ने रूल पढ़ा है कि पोलर पोलर में डिजल्व हो जाता है, मतलब जो हमारा चीज़ पोलर है उसे अगर किसी पोलर सॉल्वेंट में घुलाते हैं तो वो घुल जाएगा। तो साबुन के दो हिस्से हैं, दो हिस्सों में जो हेड वाला हिस्सा है चूँकि वह आयनिक है अर्थात वो पोलर है, इस वजह से वो वाटर में घुल जाएगा। तो ये वाटर को प्यार कर, करता है, अर्थात ये हाइड्रोफिलिक होता है, हाइड्रोफिलिक पार्ट भी इसे कह सकते हैं, ये हाइड्रोफिलिक पार्ट होता है। और चूँकि ये वाला हिस्सा हमारा आयनिक नहीं है, मतलब इसमें किसी तरह के आयंस नहीं है, पोलैरिटी नहीं है, इस वाला इस वजह से ये हिस्सा हमारा पानी से नफरत करता है, हाइड्रोफोबिक होता है, पानी से डरता है।
तो हाइड्रो का मतलब पानी, फोबिया का मतलब होता है डर, हाइड्रो का मतलब पानी और फिलिक का मतलब होता है प्यार। तो ओवरऑल क्या देख रहे हैं, इतने सारे हम लोगों ने चीज़ें सीखी, तो ओवरऑल कंक्लूड करते हैं कि एक साबुन के मॉलिक्यूल में दो पार्ट होते हैं। एक पार्ट वाला को आयनिक पार्ट कहेंगे, उसी को हाइड्रोफिलिक पार्ट कह सकते हैं, उसी को हेड कह सकते हैं या उसी को आयनिक पार्ट कह सकते हैं। दूसरा जो हिस्सा होता है उस हिस्से को टेल कहा जाता है। इस हिस्से को हाइड्रोकार्बन वाला पार्ट भी कह सकते हैं या फिर कोवेलेंट वाला पार्ट कह सकते हैं। इसी हिस्से को हाइड्रोफिलिक वाला हाइड्रोफोबिक वाला पार्ट कह सकते हैं। इतनी चीज़ें आप समझ गए हैं तब आपको आगे की चीज़ें समझने में आसान होगी। तो ओवरऑल हम लोगों ने क्या देखा दोस्तों कि ये वाला जो पार्ट है वो हाइड्रो हाइड्रोफिलिक मतलब पानी से प्यार करने वाला पार्ट है, हाइड्रोफिलिक पार्ट है, मतलब ये पानी को पसंद करेगा, पा, पानी में ये डिजॉल्व हो जाएगा। और दूसरा जो हिस्सा, ये वाला हिस्सा है वो हाइड्रोफोबिक है। हाइड्रोफोबिक, फोबिक का मतलब डर, तो ये पानी से डरता है, मतलब पानी में घुलना नहीं चाहता, तो ये हाइड्रोफोबिक वाला पार्ट है। इसी चीज़ का यूज करके, इसी जो डिसिमिलरिटी है साबुन के स्ट्रक्चर में, इसी का यूज करके साबुन कपड़ों की गंदगी जो होती है या फिर डर्ट या फिर तेल वाला जो पार्टिकल होता है उसको साफ़ कर पाता है। कैसे, उस चीज़ को हम लोग समझते हैं। उसी प्रकार से हमारा detergent में भी दो पार्ट होगा, एक हमारा आयनिक पार्ट है, बाकी हमारा हाइड्रोकार्बन वाला पार्ट है। यहाँ पर भी एक आयनिक पार्ट है और यहाँ पर भी हाइड्रोकार्बन वाला पार्ट है। सेम जिस तरह से साबुन में जो जो चीज़ें पढ़ी हम लोगों ने, वही चीज़ यहाँ पर भी अप्लाई होता है। यहाँ पर बस एक चीज़ का आपको अंतर दिख रहा होगा, फंक्शनल ग्रुप का। यहाँ फंक्शनल ग्रुप आपको बेंजीन सल्फ सल्फोनेट दिख रहा है और यहाँ पे आपको सल्फेट दिख रहा है। तो आ, साबुन और detergent में बस यही बेसिक डिफरेंस है और इसी इसी डिफरेंस की वजह से बहुत सारे बदलाव भी और बहुत सारे फ़ायदे भी देखने को मिलते हैं detergent में। आगे हम लोग इस चीज़ को देखेंगे। तो दोस्तों ये हमारा साबुन का स्ट्रक्चर आप कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये हमारा आयनिक पार्ट को रिप्रेजेंट करेगा जो कि हाइड्रोफिलिक होता है, मतलब पानी से प्यार करने वाला। और जो लंबा चेन carbon का था उसे हम लोगों ने एक पुच्छ से दिखा दिया, जिसे हम लोग पुछल्ला भी कहते हैं, पुछल्ला भी कहा जा सकता है। तो ये हमारा पुछल्ला है, पुछल्ला, और इसे हाइड्रोफोबिक भी कहा जाता है क्योंकि ये पानी से ये डरता है। तो ये हमारा साबुन का स्ट्रक्चर है, हम इसे इसी तरह से इसको रिप्रेजेंट करेंगे। अब हम लोग समझते हैं कि ये कपड़ों की सफाई किस तरह से करेगा। तो मान लेते हैं हमारे पास एक कपड़ा है और इस कपड़े में मान लेते हैं कोई तेल है जिसकी हमें सफाई करनी है। जनरली आप कुछ भी चीज़ खाते हैं तो उसमें तेल वगैरह रहता ही है, तो बाकी जो चीज़ें हैं जो वाटर में सोल्यूबल हो जाती हैं वो तो आराम से ही घुल वो बाहर निकल जाएंगे, लेकिन तेल तेल चूँकि वाटर में सोल्यूबल नहीं होता है तो वो क्या होता है वहाँ से निकल नहीं पाता, वो कपड़ों के रेशों में फंस जाता है। तो इस जो तेल के जो पार्टिकल है उसी को हमें हटाना है। तो मान लेते हैं कि इतना बड़ा हमारा तेल का पार्टिकल है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसके अंदर साबुन का जो विलयन है या फिर स, या फिर इसको हम लोग क्या करेंगे, एक सर्फ के विलयन में डाल देंगे। तो हम सभी जानते हैं कि ये हमारा साबुन का एक मॉलिक्यूल है।
और ये वाला पार्ट होता है पानी से प्यार करने वाला। ये कपड़ा हमारा भी पानी में है और ये तेल वाला पार्ट चूँकि आयनिक नहीं, तेल हमारा क्या होता है, हाइड्रोकार्बन से मिलके बना होता है। जितने भी हमारे तेल हैं वो क्या है, हाइड्रोकार्बन से मिलके बने हैं। हाइड्रोकार्बन मतलब ये भी क्या होते हैं, नॉन पोलर होते हैं। और हम लोगों ने रूल पढ़ा था कि पोलर पोलर में घुल जाएगा, नॉन पोलर नॉन पोलर में घुल जाएगा। तो ये तेल जो है पानी में नहीं घुल रहा है, इस वजह से ही वो साफ़ नहीं हो पा रहा है और चूँकि वो वहाँ पे चिपका पड़ा है। लेकिन अगर साबुन जैसे ही डालेंगे तो साबुन के दो हिस्से होते हैं, हमें पता है, एक वाला पानी को प्यार करता है, दूसरा वाला पानी से नफ़रत करता है। तो जो पानी से प्यार करता है वो पानी की तरफ अट्रैक्ट हो जाएगा और जो पानी से प्यार नहीं करता वो तेल की तरफ अट्रैक्ट होगा। तो जो साबुन का जो पूंछ है, साबुन का जो टेल है, वो अब इस तेल की तरफ आना शुरू हो जाएगा और उसका जो हेड है, जिसे हम लोग इस तरह से दिखा रहे हैं, तो इस तरह से सैकड़ों हज़ारों की संख्या में अब जो हाइड्रोकार्बन वाला पार्ट है हमारा साबुन का, वो तेल को बांध के रखेगा, चारों तरफ से इस तरह से बांध देगा। इस तरह से चारों तरफ से क्या करेगा, उसको बांध के पकड़ लेगा। इस तरह से एक बड़ा सा मॉलिक्यूल बन जाएगा, जिसमें क्या देख रहे हैं हम लोग कि जो इसका पूंछ वाला हिस्सा है वो अंदर में है, तेल की तरफ है, और जो हेड वाला इच्छा है, हेड वाला हिस्सा है वो पानी से अट्रैक्ट है, क्योंकि ये प्लस है और पानी में हम लोग अभी जानते हैं इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से है, यहाँ डेल्टा नेगेटिव, यहाँ डेल्टा पॉजिटिव, यहाँ डेल्टा पॉजिटिव। ये हमारा क्या है, एन ए प्लस है, तो यहाँ पे ऑक्सीजन और हाइड्रोजन, ऑक्सीजन हाइड्रोजन, यहाँ पर भी सभी जगह यहाँ ऑक्सीजन हाइड्रोजन, इस तरह से अटैचमेंट देखने को मिलेगा, यहाँ ऑक्सीजन और यहाँ हाइड्रोजन। तो ये वाला जो हिस्सा है आयनिक पार्ट वाला, वो वाटर से कनेक्टेड है, सभी तरफ वाटर से कनेक्टेड होगा, और जो तेल वाला पार्टिकल है वो हाइड्रोकार्बन वाला हिस्सा से पकड़ा रहेगा। तो इस तरह से क्या करेगा, उस रेशे के अंदर जो तेल छिपी थी वो हाइड्रोकार्बन वाला पार्ट उसको खींचेगा, खींच करके ऊपर आ जाएगा। आने के बाद क्या होगा, ये वाटर, ये जो हमारा पूरा जो स्ट्रक्चर है, इस स्ट्रक्चर को मिसेल कहा जाता है। मिसेल आप कुछ इस तरह से देख सकते हैं, ये हमारा मिसेल हो गया। ये बीच में हमारा तेल का हिस्सा है, तो ये आप देख सकते हैं ये हमारा साबुन का एक मॉलिक्यूल है, जिसका ये जो लंबा पूंछ देख रहे हैं वो हाइड्रोकार्बन वाला पूंछ है, वो तेल से अट्रैक्ट होगा क्योंकि वो तेल को पसंद करेगा, क्योंकि तेल भी हाइड्रोकार्बन है और ख़ुद हमारा ये जो पूंछ है वो हाइड्रोकार्बन से मिलकर बना है। और ये जो हमारा हेड है वो आयनिक है, तो वाटर भी आयनिक है, तो आयनिक आयनिक दोनों मिल जाएंगे। और इस तरह से जो स्ट्रक्चर तैयार हो रहा है हमारा, इस स्ट्रक्चर को ही मिसेल कहा जाता है, micelle formation. Micelle formation क्यों हुआ आप चीज़ों को देख लिए, क्योंकि पोलर पोलर में घूमना पसंद करेगा, नॉन पोलर नॉन पोलर में घूमना पसंद करेगा। इस तरह से एक एग्रीगेट बन जाएगा हमारे पास। अब यहाँ पे दूसरा समस्या क्या है कि अगर इस तरह का एक हमारा एक स्ट्रक्चर बना, एक एग्रीगेशन हुआ, इस तरह से सैकड़ों बने होंगे। तो सैकड़ों बने होंगे तो आपस में वो ऐसा पॉसिबिलिटी है कि वो आपस में चिपक जाएं और एक बड़ा सा बड़ा मॉलिक्यूल बना दें और वो जाके फिर कपड़े पर वापस चिपक सकते हैं। लेकिन ऐसा देखने को नहीं मिलता है। क्यों ऐसा देखने को नहीं मिलता है? क्यों आप, क्योंकि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सभी जितने भी हेड हैं सभी पर O negative, O negative, O negative का चार्ज लगा हुआ है। उसी तरह से दूसरा जब यहाँ पे बनेगा हमारा एक मिसेल या फिर इस तरह का स्ट्रक्चर बनेगा तो वहाँ भी negative O negative O negative होगा, तो इनको बीच में बहुत बड़ा रिपल्सन होगा, जिसकी वजह से ये दोनों पार्ट, दोनों जो स्ट्रक्चर है, दोनों मिसेल हैं, वो एक दूसरे के नज़दीक नहीं आ पाएंगे। इस तरह से वापस वो फिर कपड़ों पर या फिर स्किन पर नहीं बैठ पाते हैं। तो सबसे बड़ा फ़ायदा यहाँ पे यहाँ देखने को मिलता है micelle formation में कि वो गंदगी को तो ऊपर उठा दिए, कपड़ों से खींच के निकाल रहे हैं और साथ में वो आपस में एक दूसरे से चिपक भी नहीं रहे हैं। अगर चिपकते तो फिर वो वापस कपड़ों में चले जाते और वहीं भी बैठ जाते, तो इस तरह से कपड़ों की सफाई नहीं हो पाती। तो बहुत ही फ़ायदा हुआ। और इस तरह से वो एक इमल्सन के रूप में, इमल्सन के रूप में पूरा वाटर सॉल्यूशन में तैरते रहते हैं, गंदगी को पकड़ करके, ऑयल ड्रॉपलेट को लेकर के पूरा घूमते रहते हैं, घूमते रहते हैं। और फिर जब हमें उन्हें साफ़ करना रहता है तो क्या करते हैं हम लोग, उसके ऊपर हाथ रगड़ते हैं या फिर उसको किसी लकड़ी से मारते हैं ताकि जो डर्ट पार्टिकल है वो तेज़ी के साथ में बाहर आ सके। कभी-कभी क्या होता है कि कुछ गंदगियां अंदर कपड़े के अंदर घुस जाती हैं, तो उनको उस जगह से हटाने के लिए कुछ हमें बाहर से थोड़ा फोर्स लगाना पड़ता है ताकि वो वहाँ से निकल सके। तो डर्ट पार्टिकल को या फिर इमल्सन या जो हमारे जो <clears throat> micelle हैं उनको लूज उनको लूज करने के लिए, उनको गति प्रदान करने के लिए हम क्या करते हैं, फिर उसको हीट कर देते हैं, मतलब हाथों से या फिर किसी लकड़ी के सहारे से उसको मारते हैं ताकि सारे जो डर्ट पार्टिकल हैं वो बाहर निकल सके। तो इस प्रकार से हम लोगों ने सबसे पहला क्वेश्चन का सवाल जवाब ढूंढ लिया कि किस तरह से कपड़ों की सफाई होती है सोप्स और detergent. Detergent भी जिस तरह से soap की सफाई करता है उसी तरह से detergent भी soap की तरह कपड़ों की सफाई करते हैं। उसके बाद फिर हम लोगों ने micelle का बनना किस तरह से होता है उस चीज़ को देखा। उसके बाद फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि अगर हमारे पास कोई वाटर दिया है, कैसे पता लगाएंगे कि ये जो वाटर है वो हमारा हार्ड है या सॉफ्ट है। तो हम लोग सभी जानते हैं कि जो detergent होते हैं, detergent होते हैं वो सभी तरह के पानी में झाग देते हैं, लेकिन अगर आप साबुन को डालेंगे हार्ड वाटर में तो वो झाग नहीं देगा। झाग नहीं बन रहा है इसका मतलब वो पानी हार्ड है। अब सवाल उठता है कि ये झाग क्यों नहीं देता है जब हम लोग हार्ड वाटर में साबुन को डालते हैं। इस चीज़ को देखते हैं हम लोग। तो हमारे पास जो हार्ड वाटर है, हार्ड वाटर में ऑलरेडी हार्ड इसलिए इसका नाम पड़ा क्योंकि इसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम के सॉल्ट्स पड़े होते हैं। तो उन सॉल्ट के वजह से क्या होता है कि हमारा ये टेल है और ये हमारा सोडियम का ये आयनिक पार्ट है, ये मतलब हेड है हमारा, ये टेल है, साबुन का ये हिस्सा है। तो क्या होता है कि यहाँ पे मेटल एक्सचेंज रिएक्शन हो जाता है, मतलब इस सोडियम को हटा के यहाँ पे कैल्शियम आ जाता है। तो इस तरह से कैल्शियम टू प्लस या फिर मैग्नीशियम टू प्लस का एक हमारा मेटल एक्सचेंज रिएक्शन देखने को मिलता है। तो आप जितना भी जितना भी आप साबुन डालेंगे, सारा साबुन ख़त्म हो जाएगा किसमें, कैल्शियम से रिएक्ट करने में, मैग्नीशियम से रिएक्ट करने में। आप डालते जा रहे हैं, डालते जा रहे हैं हार्ड वाटर में, तो ये सारा हमारा साबुन उसमें खपत हो जा रहा है। जब एक समय ऐसा आएगा कि सारा कैल्शियम मैग्नीशियम खत्म हो जाएगा, उसके बाद फिर आपका झाग बनना शुरू होगा। तो आपने बेसिक चीज़ समझा कि हार्ड वाटर में हमारा साबुन काम नहीं करेगा, क्योंकि साबुन के केस में जो सोडियम और जो हार्ड वाटर का जो कैल्शियम और मैग्नीशियम का आयन है वो आपस में एक्सचेंज होने लगते हैं और इस तरह से एक रिएक्शन हो जाएगा, एक मेटल एक्सचेंज रिएक्शन, और सारा साबुन का साबुन हमारा खपत होता जाएगा। और लास्टली फिर झाग हमारा बहुत देर के बाद बनेगा। झाग बनेगा, ऐसा नहीं है कि नहीं बनेगा, लेकिन बहुत समय के बाद बनेगा, बहुत आपको साबुन की खपत करनी पड़ेगी। लेकिन detergent के केस में ऐसा होता नहीं है, वहाँ पर किसी तरह का सोडियम आयन आपको देखने को नहीं मिलेगा, मतलब वहाँ पे दूसरे तरह का ग्रुप देखने को मिले थे, जैसे कि बेंजीन सल्फोनेट आयन आपको देखने को मिले थे या फिर सल्फेट के आयन देखने को मिले थे, तो वहाँ पर इस तरह का रिएक्शन देखने को नहीं मिलता है। इसलिए जो हमारा detergent है वो एक अच्छा जो क्लीनिंग एजेंट है वो माना जाता है इन कंपेरिजन टू soap. तो इस चीज़ को भी हम लोगों ने देखा। फिर इस चीज़ को देख लिया कि हम लोगों ने हार्ड और सॉफ्ट को, सॉफ्ट वाटर को कैसे जांच करेंगे। हार्ड वाटर की जांच करने के लिए क्या करेंगे, जब detergent डालेंगे तो झाग मिल जाएगा हार्ड वाटर में, लेकिन soap डालेंगे तो झाग हमें जल्दी से नहीं मिलेगा। उसके बाद अगला अगला देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है कि micelle formation पानी में ही क्यों होता है, क्योंकि पानी का हम लोगों ने देखा था कि ये पोलर होता है और हमारे पास जो soap है कुछ इस तरह से था उसका स्ट्रक्चर, यहाँ पे हमारा सोडियम का आयन था और ये हाइड्रोकार्बन का हिस्सा था, तो ये हमारा पोलर हिस्सा था, तो ये पोलर इसके साथ अट्रैक्ट होकर और ये हाइड्रोकार्बन तेल के साथ अट्रैक्ट होकर के तेल को बाहर निकाल देता था। इस तरह से मिसेल का फॉर्मेशन हो जाता था। लेकिन अगर हम इसे अगर दूसरे तरह के सॉल्वेंट में डालते हैं, जैसे इथेनॉल मान लेते हैं, C H three C H two O H, ये हमारा एक सॉल्वेंट है, इथेनॉल कहते हैं इसे, शराब में ये पाया जाता है, ये सॉल्वेंट के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। अगर इसके अंदर soap का soap डालें, मतलब ये हमारा सोडियम आयन है और ये उसका पुछल्ला है, ये हमारा एक साबुन है, ये साबुन है, इसको अगर इसमें डालेंगे तो क्या मिसेल का फॉर्मेशन होगा, इस चीज़ को देखते हैं। तो ये हमारा आयनिक पार्ट है और यहाँ भी देख रहे हैं कि यहाँ पोलैरिटी है, डेल्टा नेगेटिव और यहाँ पे डेल्टा पॉजिटिव आएगा, तो ये आयनिक पार्ट इसके साथ घुल जाएगा और ये हाइड्रोकार्बन वाला भी हिस्सा दिख रहा है, ये हमारा हाइड्रोकार्बन वाला हिस्सा है, तो ये वाला हाइड्रोकार्बन हिस्सा इसके इससे प्यार करेगा, मतलब इसके इसमें डिजल्व होना जाएगा, तो दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं, तो मिसेल बनेगा ही नहीं। मिसेल बनने के लिए क्या चाहिए कि इसका वाला आयनिक पार्ट इसके आयनिक पार्ट से घुलना चाहिए और ये आयनिक पार्ट इस सॉल्वेंट में नहीं घुलना चाहिए बल्कि तेल में घुलना चाहिए। तो ये दोनों आपस में ही रिएक्ट कर जा रहे हैं, तो साबुन का जो क्लीनिंग एक्शन है वो ख़त्म यहीं भी हो गया, जो ऑयल बचा रहेगा उससे कोई उससे तो कोई जाके रिएक्ट कर ही नहीं रहा है। इस वजह से इथेनॉल में ये सफाई या फिर मिसेल का फॉर्मेशन नहीं कर पाएगा। नेक्स्ट हमारे पास सवाल है कि क्या साबुन जो है वाटर पोल्यूशन करता है, तो हमारा आंसर होगा नहीं, ये वाटर पोल्यूशन नहीं करता क्योंकि ये पूरी तरह से बायोडिग्रेडेबल है। बायोडिग्रेडेबल मतलब ये कुछ समय के बाद अपघटन हो जाता है इन्वायरमेंट में। फिर हम लोगों ने अगला सवाल हमारे पास है कि why agitation necessary to clean to get clean clothes. अच्छा कपड़ा मतलब कपड़े को साफ़ करने के लिए हमें उसको साबुन जब लगाते हैं तो उसे पीटना पड़ता है, मारना पड़ता है, तो ऐसा क्यों करते हैं हम लोग, ताकि हम लोग जो लूज एंड डर्ट पार्टिकल्स हैं उनको वाश अवे कर सके जो सरफेस पे आ चुके हैं, या फिर कभी-कभी वो कपड़ों के अंदर तक चले जाते हैं तो उनको हमें अच्छे से हीट करना पड़ता है, बाहर से चोट पहुंचानी पड़ती है, मतलब लकड़ी या फिर डंडे से उसको मारना पड़ता है। उसके बाद फिर हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एन ए सी एल को हम लोग सेपोनिफिकेशन के दौरान क्यों ऐड करते हैं? तो हम लोग इसलिए ऐड करते हैं ताकि जो साबुन का प्रेसिपिटेशन है वो आसानी से हो सके, साबुन का प्रेसिपिटेशन आसानी से हो सके, सरफेस पे वो आ जाए, उसको फिर प्रेसिपिटेट आउट कर ले और अच्छा से उसको फिर हम लोग इस्तेमाल कर सकें। उसके बाद फिर हमारे पास है कि why detergent is better cleaning agent than soap. इस चीज़ को भी हम लोगों ने देख चुका है कि क्योंकि आपने देखा था सोप में क्या होता है, मेटल का मेटल का हार्ड वाटर का जो आयन्स हैं उनके साथ में एक्सचेंज होने लगता है तो वहाँ पे सारा खपत हो जाता है। तो इस वजह से detergent हमारा एक अच्छा बेटर क्लीनिंग एजेंट होगा, क्योंकि वहाँ पे किसी तरह का बर्बादी नहीं हो रही है साबुन की या फिर सर्फ की। I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई हों। अगर यह वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you.